हेलो दोस्तों, Easy and quick maths में आपका स्वागत है और इस वीडियो सीरीज़ का ये पहला लेक्चर है। ये जो सीरीज़ मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, इसमें बहुत आसान तरीके से मैं आपको क्वेश्चंस करने सिखाऊंगा और ये वीडियोस छोटे होंगे और हर एक वीडियो में आपको एक नई टिप सीखने को मिलेगी जो आपके किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। मैं पहला वीडियो शुरू कर रहा हूँ। इसमें आप सीखेंगे कि कौन सी भिन्न बड़ी होती है, कौन सी छोटी होती है, उसको बढ़ते क्रम में कैसे लिखना है और घटते क्रम में कैसे लिखना है। तो सबसे पहले ये प्रश्न आपके सामने है, तो देखो शुरू करते हैं। आपके सामने यह है कि पाँच बटे छः, सात बटे नौ और तीन बटे चार में सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है। तो देखो क्वेश्चन करने के हमारे पास जो है, अगर हमारे पास छोटी छोटी भिन्न हो तो बहुत आसान है कि इसको डिवाइड कर दो, लेकिन बड़ी भिन्न में ये तरीका काम नहीं करता है। उसके लिए दूसरा तरीका हम अभी आग, आगे जाके पढ़ेंगे। यहाँ पे आप इनको डिवाइड कर देंगे तो काम बन जाएगा। जैसे पाँच को छः से भाग दो, देखो ये भिन्न है, ठीक है, ये पाँच बटे छः लिखा है, यानी पाँच बटे छः इस तरह से लिखा है। दूसरा सात बटे नौ है और तीसरा तीन बटे चार है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम इसको भाग देंगे तो आएगा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो लग गया, छः आठ अड़तालीस, छः तीन अठारह। यहाँ पे भाग देंगे तो ज़ीरो सातम तिरसठ, नौ सते तिरसठ, नौ सते तिरसठ, और ये ज़ीरो लगा चार सते अट्ठाईस, और ये इतना आ गया। तो आप आराम से देख सकते हैं, देखो डिवाइड करके बड़ा इजीली ये सॉल्व हो गया। तो सबसे बड़ा, सबसे बड़ी संख्या ये है, देख सकते हैं, सबसे छोटी संख्या ये है, ओके। अगर इसको लिखना है बढ़ते क्रम में तो सबसे पहले ये आएगा, फिर ये आएगा और सबसे बड़ा ये है। छोटे, छोटी भिन्नों के लिए ये तरीका बहुत परफेक्ट होता है, लेकिन जब आपके पास भिन्न बड़ी होती हैं, यानी अगर आपके पास क्वेश्चन कुछ इस तरह से हो ये, तो इसको डिवाइड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपको एक तरीका समझना है, वो देखो क्या है। यहाँ पे देखिए ये भिन्न है एक बटे दो, दो बटे तीन, तीन बटे चार, चार बटे पाँच, पाँच बटे छः। इसमें दो बटे तीन जो है वो एक बटे दो से बड़ा है, उससे फिर इससे बड़ा तीन बटे चार है, फिर चार बटे पाँच है, फिर पाँच बटे छः है। ओके, समझ आ रहा है? तो यहाँ पे जो है ये भिन्न बड़ी है। अब देखो एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान देनी है, इसका अंतर क्या है एक और दो का, एक, ठीक है। इस भिन्न में दो तीन का अंतर भी एक है, तीन चार का अंतर भी एक है, चार पाँच का अंतर एक है, यह अंतर एक है। इसका मतलब क्या है, यानी अगर भिन्न में अंश और हर का अंतर एक जैसा है तो जो बड़ी भिन्न होगी वो संख्या भी बड़ी होती है, ठीक है। जिसमें नंबर बड़े बड़े होंगे वो आपको बड़ी संख्या, वो संख्या बड़ी होगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ गैप कितने का है, यहाँ दो का गैप है, यहाँ भी दो का गैप है, यहाँ भी दो का गैप है, यहाँ भी दो का गैप है। तो जब भी गैप बराबर होता है तो जो संख्या बड़ी होती है वो सबसे बड़ी होगी। यानी अगर मैं ये बोलूँ कि भाई एक हमारे पास है सात बटे ग्यारह और एक है तिरसठ बटे सड़सठ। इनमें बड़ी संख्या क्या है? तो यहाँ पे भी गैप चार का है और यहाँ पे भी गैप चार का है। तो जब गैप बराबर है तो जो संख्या बड़ी होती है वो संख्या भी बड़ी होगी। ये तरीका आप माइंड में रखना। और अब हम आगे क्वेश्चंस करते हैं। यहाँ पे ये भिन्न आप हम ये आपके सामने है और प्रश्न है कि इनमें सबसे बड़ी भिन्न बताओ। तो देखो यहाँ अंश और हर का जो अंतर है क्या है? चार का। यहाँ भी अंश और हर का अंतर चार का है और यहाँ भी अंतर चार का है। तो सीधी सी बात है, जब अंतर एक जैसा हो तो जो संख्या जिसमें बड़े अंक होंगे वो संख्या भी बड़ी होगी, ठीक है। तो इसका आंसर है कि ये सबसे बड़ी संख्या है। ओके, सबसे बड़ी संख्या या सबसे बड़ी भिन्न। ओके, अब ये प्रश्न है, यहां पे देखो, ये है दो बटे पांच, पांच बटे नौ, तीन बटे सात। ओके, यहां पे गैप क्या है? ये गैप है यहां पे तीन का, इसका गैप है चार का और इसका गैप भी चार का है। समझ आ गया? यहां पे गैप एक जैसा नहीं है तो हम एकदम से नहीं पता कर सकते कि कौन सी संख्या बड़ी है कौन सी छोटी है। तो पहली बात, आपको भी पता है कि ये संख्याएं छोटी हैं, इसमें डिवाइड करके काम चल जाएगा। तो अगर आप भाग दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको दूसरा तरीका बता रहा हूं कि कैसे करेंगे। देखो डियर स्टूडेंट्स, यहां पे हम इनके गैप को बराबर करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये मैंने क्या बताया था, ये तीन है, ये गैप चार है और ये गैप चार है। तो तीन और चार का एलसीएम लेना है हमें। हमें एलसीएम किसका लेना है? तीन और चार का जो गैप है, ठीक है। आई मीन यहाँ पे ये तीन का गैप है, यहाँ चार का है, तो इनका एलसीएम लेना है। ये एलसीएम होता है बारह। अगर आपको एलसीएम नहीं समझ आता है तो ये समझ लो कि हमें ऐसी संख्या लेनी है जो तीन से भी कट जाए और चार से भी कट जाए, तो वो बारह है। चौबीस भी ले सकते हो, उससे आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो हमने क्या किया, बारह यहाँ पे लिख दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। बारह का यहाँ गुणा कर दिया और बारह का ही यहाँ गुणा कर दिया। यहाँ तक समझ आ गया? अच्छा, अब देखो ये जो तीन है इससे बारह काटो, कितना आएगा? चार, ठीक है। इस चार से बारह काटो, तीन आएगा, और इस चार से बारह काटो, ये तीन आएगा, ठीक है। यानी जो गैप हमने लिखा था उससे हमें जो एलसीएम हमने निकाला उसको काटना है। अब ये जो चार है, चार और दो का जो गुणा करेंगे, ये चार और दो का, ओके, तो गुणा करके होगा आठ। यहाँ तीन और पाँच का गुणा करेंगे तो ये आएगा पंद्रह, और यहाँ तीन और तीन का गुणा करेंगे तो ये आएगा नौ। अब देखो इनमें सबसे बड़ा संख्या, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो सबसे बड़ी संख्या पंद्रह है। तो हमारा आंसर क्या होगा, ये पाँच बटे नौ। आपको समझ आ गया? मैं आपको इसे दोबारा समझाता हूं। देखो जो पहली संख्या है वो है दो बटे पाँच, उसके बाद है पाँच बटे नौ और उसके बाद है तीन बटे सात। इसका हमने एलसीएम निकाला और यहाँ नीचे लिख दिया आ, तीन, सॉरी इसका गैप निकाला वो तीन लिख दिया, इसका गैप चार और इसका भी गैप चार। यहाँ तक समझ आ गया? ओके। अब हमें करना क्या है कि ये तीन, चार और चार का एलसीएम लेना है जो कि होता है बारह, तो बारह का ऊपर गुणा कर देना है तीनों में। यहां तक समझ आ गया? अब इसके बाद हमें करना क्या है कि इस तीन से ये बारह काटो तो आ गया चार, इस तीन, इस चार से बारह काटो आ गया तीन, और इस चार से बारह काटो आ गया तीन, ठीक है। और अब हमें इसका जो संख्या अंश में थी और इसका गुणा करना है, चार दूने आठ, फिर ये पाँच तिया पंद्रह और तीन तिया नौ। समझ आ गया? तो जो सबसे बड़ी संख्या आई हमारी वो भिन्न भी सबसे बड़ी होगी और हमारा आंसर है ये, ये सबसे बड़ी संख्या है, ये सबसे बड़ी भिन्न है। आ गया समझ? ओके, अगला क्वेश्चन है ये। तो वेल, मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके इसको खुद करने का कोशिश करें। चलो मैं क्वेश्चन को करता हूँ। यहाँ पे ये है twenty three upon twenty five, यहाँ forty three upon forty six और ये है थर्टीन अपॉन फोर्टीन, ठीक है। तीन हमारे पास भिन्न ये हैं। अच्छा, यह इसका गैप क्या है, टू यहाँ पे लिख दिया, इसका गैप थ्री यहाँ पे लिख दिया और इसका गैप वन यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। दो तीन, दो का तीन का और एक का एलसीएम निकालो तो वो एलसीएम सिक्स आएगा, या फिर ऐसी संख्या लो जिसमें दो तीन और एक तीनों का भाग चला जाए तो वो छः है, ठीक है। तो अब अब हम क्या करेंगे, इसका ऊपर गुणा करेंगे, तो छः का ऊपर गुणा कर दिया, इसका भी छः का ऊपर गुणा कर दिया और यहाँ भी छः का ऊपर गुणा कर दिया। यहाँ तक समझ आ गया? ओके। अब हमें करना क्या है कि इस टू से इसको काटना है, ये थ्री आएगा, इससे इससे काटना है, ये दो आएगा और ये तो पूरा सिक्स बार चला जाएगा, ठीक है। ओके, अब इस ट्वेंटी थ्री का इससे मल्टीप्लाई करना है थ्री से, तो क्या होगा, तेईस तिया सिक्सटी नाइन, दूसरा है फोर्टी थ्री टू ज़ा एटी सिक्स और तीसरा है तेरह छः के अठहत्तर। ठीक है, तो अब सबसे बड़ी संख्या आप देख सकते हैं ये है। अच्छा, इसमें सबसे छोटी बतानी है, तो सबसे छोटी है ये, तो यानी हमारा आंसर होगा ये। ओके, तो ये bhinn जो है सबसे छोटी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें बतानी सबसे छोटी संख्या क्या है, तो यहाँ पे फिर हम करेंगे और आई होप अब आपको ये तरीका समझ आ गया होगा। तो मैं चाहूँगा अगेन आप वीडियो पॉज करके इसे सॉल्व करो। तो इसे कैसे सॉल्व करें, देखिए यहाँ पे बारह पहला जो है वो है बारह बटे पंद्रह, फिर है twenty five upon twenty nine और उसके बाद है sixty three upon seventy five. Okay, इसका गैप थ्री का है, ये गैप चार का है और ये गैप है बारह का। तो अगेन हमें इनका एलसीएम लेना है या ऐसी संख्या लेनी है जिससे तीनों कट जाएं, तो वो होगी बारह, इसका एलसीएम बारह आएगा। तो इसका ऊपर गुणा करो, into twelve into twelve into twelve, यहाँ तक समझ आ गया? ओके, अब हम क्या करेंगे, थ्री से ये ट्वेल्व कैंसिल करेंगे। ओके, कट करेंगे तो तीन चौको बारह, इससे काटेंगे चार तिया बारह, और ये तो एक बार ही कट जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो देखो यहाँ पे ये जो बारह है और ये चार, इसका मल्टीप्लाई करो, बारह चौको अड़तालीस, पच्चीस तिया पिचहत्तर, सिक्सटी थ्री वन ज़ा सिक्सटी थ्री। तो सबसे छोटी संख्या पूछी तो ये सबसे छोटी संख्या होगी और हमारा आंसर है ये। ओके, सबसे बड़ी पूछी जाती तो ये बीच वाली होती। Alright, so I am sure आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके होंगे और अगर आपको तो I am sure अभी तक आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके होंगे और अगर आपको ये वीडियो समझ आ गया है तो आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए। तो मैं चाहूँगा कि आप सब इस क्वेश्चन को करें और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिखें। Okay, so thanks for watching the video और अपना feedback कमेंट बॉक्स में देना, वीडियो अच्छा लगा या नहीं अच्छा लगा है टेल मी, और चैनल को subscribe करें अगर आप नए हैं इस पर और अभी तक नहीं किया है। एंड अगर आपको इसी तरह के और वीडियोस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेलिस्ट दी है, उसमें बहुत सारे मैथ्स के वीडियोस होंगे, तो आप उसे देख सकते हैं। Okay, take care.